आफिस में करने होंगे ये बदलाव फिर कोई नहीं रोख पाएगा आपकी तरक्की नमिशकार में हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइम स्प्रीचुल वास्तु शास्त्र में दिशाओ का विश्येश महरत पुमाना गया है ऐसे में यदि आप अपने ओफिस में भी वास्तु के नियमों का ध्यान रखते हैं तो इससे आपको अपने करियर या व्यपार में सफलता मिलने की संभाव नबढ़ जाती है ऐसे में आप अपने ओफिस में छोटी छोटी बातों का ध्यान रख कर भी लाप प्राप्त कर सकते हैं देखे वास्तु शास्त्र के नुसार ओफिस में उत्तर दिशा की और मुख करके बैठना शुब माना गया है मही पक्षिम दिशा भी वास्तु की दृष्टी से अच्छी मानी जाती है इससे व्यक्ति को अपने करियर या व्यपार में आश्यती तरक्के मिलने लगती है लेकिन मही दक्षिम दिशा की और मुख करके बैठना वास्तु में बिलकुल भी सही नहीं माना गया है इसके साथ अपने ओफिस डिसक पर हरे भरे पौधे जैसे मनी प्लांट या फिर बास आजी का पौधा रखना चाहिए इससे सकरातमक माहवल पैदा होता है जो काम करने की परिस्तितियों को और भी बहतर बनाता है ध्यान रखें कि ओफिस डेस्क पर रखा पौधा सूखना नहीं चाहिए इसके साथ ही आप अपने ओफिस डेस्क पर हर्याली वाले स्थानों की तस्वीरे भी रख सकते हैं इससे भी आपको करियर में सकरात्मक परिनाम देखने को मिलेंगे वहीं अगर बात करें कि आपको किन चीजों से बचना है तो कई लोग अपने ओफिस डेस्क के नीचे कूड़े दान रखते हैं लेकिन वास्तु की दृष्टी से इसे बिलकुल भी ठीक नहीं माना गया है इससे नकरात्मक ताब बढ़ने लगती है ऐसे में यदि पहले से ही आपके ओफिस डेस्क के नीचे कूड़ादान रखा है तो उसे तुरन थटा दे इसके साथ ही अपने ओफिस डेस्क को हमेशा ऐसे में साफ सुत्रा ही रखना चाहिए उस पर समान फैला हुआ नहीं होना चाहिए और अपनी मेज को यवस्ते दंग से रखना चाहिए लाल के लिए इतना ही ऐसी हो चनकारियों के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन स्पृट्ट्वल